पेंडरा के धनपुर गाओं में किसान के जमीन पर खेत निर्मान और जुताई के दुरान सेक्ड़ साल पुरानी खंडित मुर्ती और मंदर के अवशेश मिले। प्राबी के खेत में कल शाम जेसी भी लगा कर खेत निर्मान कारी चल रहा था। तभी खुदाई के दुरान खेतों से मुर्तिया और मंदर के अवशेश मिले। प्रशासन की कोता ही सामने दिखाई देती है क्योंकि इन्हें वेवस्तित नहीं रखा जाता। साथी समय के साथ जरूरत थे कि इन्हें सहेच के रखा जाए ताकि ये प्राचीन कालीन मुर्तियां परेटकों को देखने समझने के लिए सुरक्षित मिल सके। गाउं के साथ ये आसपास के गाउं के लोग इन निकली हुई मुर्तियों के अवश्यशों को देखने के लिए काफी संख्या में पहुँच रहे हैं। ये जो मुर्तिया निकल रहे हैं किस टाइपी मुर्ति है बाबा? हाँ चेच का मुर्ति हैं अभी जो निकला हुऊ किस टाइपी कोई से भगवान है क्या है? वह ये तो खले है तो क्या लगता है बाबा इसको सुरक्षित करना चाहिए? बाद बाद है तो क्या अभी तक कोई सुरक्षित करने का नहीं सोच रहा है? अब चब देवी मली गाए हैं निकलता रहा तो मंदिर में वहां रख दिये हैं लेकिन व्यवस्था नहीं कर पाते हैं मीरा मराभी है कहा रहते हो गाई हम तो धानपूर को निवास हैं मगर यह शुरंग है क्या हुआ भई कल यह मसीन लगवाया है आप लोग तो क्या हुआ यह मसीन लगवाया था हम लोग जो थढ बनवाने की तो अ मुर्ती जो निकलना ओव पहले यह पर जोता हैं नहीं हो रही है नहीं हो रा था इसमें पहले चलवाया था काद दो मुर्ती निकला था इसमें जादा ही निकला तो फिर में नहाने आया पांच शाधे पांच छाए बज़े हो तो खंभा को हम मैं दिखी। खंबा भी है उसमें, तो क्या लगता है कितना पुराना होगा बाई यह तो पुराना बहुत है, बाबु जी हरे आ रहा है, पूछ ले ना बहुत पुराना होगा यह, पान सार के होगा GPM से अंशुर सोनी की रिपोर्ट